भारत सरकार ने ai कंपनीज पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रेगुलेशन जारी किए हैं, जिसमें सरकार ने ये साफ बोला है कि अगर कोई भी artificial intelligence वाला सॉफ्टवेयर या फिर कोई भी टूल भारत में लॉन्च अगर हम करना चाहते हैं तो उससे पहले हमें सरकार की अनुमति लेनी होगी। एडवाइजरी में ये साफ लिखा है कि सरकार से अनुमति लेना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है, उसके बिना आप कोई भी स्पेशल ai टूल को भारत में लॉन्च नहीं कर सकते। यूजर्स के लिए हमने ये देखा है कि जैसे एफडीआई में होता है, एक गवर्नमेंट रूट होता है और एक ऑटोमेटिक रूट होता है, जहाँ पर कुछ कुछ ऐसे सेक्टर्स भी होते हैं जो गवर्नमेंट रूट के अंतर्गत आते हैं। अब ai भी उसी तरीके से गवर्नमेंट रूट के जरिए ही भारत में आ पाएगा। अब कोई भी बड़ा सॉफ्टवेयर या फिर कोई भी बड़ा टूल भारत सरकार की अनुमति के बिना भारत में लॉन्च नहीं किया जा सकेगा। अब ये जो एडवाइजरी है ये लेटेस्ट एडवाइजरी है जो सरकार ने जारी की है। इसके बारे में मैं डिटेल से बात करूंगा। इस एडवाइजरी में कौन-कौन सी बातें कही गई हैं, इसमें पनिशमेंट के बारे में भी प्रावधान है जो कि इसमें लिखा गया है। अब हम ये भी जानेंगे कि क्यों सरकार ai कंपनीज पर इतना बड़ा कदम उठा रही है। अगर आपको याद होगा तो दो महीने पहले तीस दिसंबर को सरकार ने एक बहुत ही बड़ी एडवाइजरी जारी की थी। ये एडवाइजरी वो डीप फेक्स के मुद्दे पर थी। उसमें भी सरकार ने सोशल मीडिया कंपनीज को ai वाले टूल्स के लिए फटकारा था। ये बोला था कि अगर डीप फेक्स की कोई भी गलती अब फिर से होती है तो उस सोशल मीडिया कंपनी का खात्मा हो जाएगा और मतलब ये हम आईटी एक्ट के अनुसार पनिशमेंट लगाएंगे। अब दो महीने बाद आज सरकार ने एक और एडवाइजरी लॉन्च की है जो कि artificial intelligence मॉडल्स के खिलाफ है। अब हम यहाँ पर सरकार ने जो एडवाइजरी जारी की है उसमें बैकग्राउंड मेंशन किया है कि हमें पता चल गया है कि बहुत सारी ऐसी इंटरमीडियरीज हैं जो प्लेटफॉर्म्स हैं, ai सॉफ्टवेयर्स हैं और या फिर ai मॉडल्स हैं, उनको लॉन्च करने से पहले उचित जांच नहीं हो रही है। तो जो उचित जांच होनी चाहिए वो नहीं हो रही है, जो कि उनका कर्तव्य भी बनता है। और इसलिए हम आपको पहले ही बता देते हैं कि अगर ऐसा होता है तो इसके परिणाम आपको भुगतने होंगे। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि एडवाइजरी का मतलब क्या होता है। उन्होंने ये कहा है कि जो भी artificial intelligence के मॉडल्स हैं, जो भाषा को सीखने या फिर बनाने वाले हैं, या जो ai सॉफ्टवेयर्स हैं या फिर ai एल्गोरिथम है जो कि अंडर टेस्टिंग है, जो कि विश्वसनीय नहीं है, उनका यूज़ और भारतीय इंटरनेट पर यूज़र्स को उपलब्ध कराने के लिए सरकार की साफ मंजूरी होनी चाहिए। अब लोग इसको लॉन्च नहीं कर सकते हैं जब तक सरकार इसकी मंजूरी नहीं दे देती है। दूसरी बात यह है कि उन्होंने इस एडवाइजरी में ये बात कही है जो कि अगर आपको कोई भी ai सॉफ्टवेयर या फिर प्लेटफॉर्म लॉन्च करना है, जैसे ही हम किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो वहाँ पर हमें कुछ पॉपअप्स देखने के लिए मिलते हैं जिनमें कुकीज़ या फिर नोटिफिकेशन को एक्सेप्ट करने के लिए पूछा जाता है। उसी तरीके से अगर आप किसी ai प्लेटफॉर्म पर जाते हो तो सरकार ने ये कहा है कि वहाँ पर भी एक सहमति पॉपअप होना चाहिए जिसमें आपको यूज़र्स को खुले तौर पर ये बताना होगा कि जो भी जानकारी यहाँ से आप ले रहे हो वो गलत भी हो सकती है। तो आप लोग इस बात का पहले से ही ध्यान रखें। ये एडवाइजरी में लिखा हुआ है सोशल मीडिया की जो कंपनीज हैं उनके लिए और जो भी बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं जैसे गूगल है, जेमिनाई है, ओपन ai है, माइक्रोसॉफ्ट ai है, उन सभी के लिए ये सारे नियम वैलिड होने चाहिए। आईटी एक्ट के तहत जो आईटी नियम है उनमें जो rule three clause one sub clause B है, उसके अनुसार ये माना जाएगा कि आपने इसका उल्लंघन किया है। अगर आप लोग इन चीज़ों का पालन नहीं करते हो तो उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ऐसा कोई भी पर्सन है जो शायद कोई ai टूल लॉन्च कर देता है, वो सरकार की नज़रों में नहीं आता है, तो उस मामले में ये जो बड़ी कंपनीज हैं उनका ये कर्तव्य बनता है कि वो सरकार को उस पर्सन की पहचान और जो डीप फेक जानकारी है उनको सरकार तक पहुंचाए या फिर सरकार को बताए, ताकि सरकार उस पर उचित कार्रवाई कर सके। यहाँ पर सरकार ने यह भी कहा है कि इस मामले में जो भी मुकदमा होगा वो केवल आईटी एक्ट के तहत ही नहीं होगा, बल्कि क्रिमिनल कोड के तहत भी केस दर्ज किया जाएगा। आपको मैं बता दूं कि ये सिचुएशन इतनी सीरियस क्यों है। आईटी एक्ट के तहत जो एक्ट बताए गए हैं उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच लाख तक का जुर्माना देना पड़ सकता है और तीन से पाँच साल तक की जेल भी हो सकती है। तो ये साफ है कि सरकार इस मामले को लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। पहले डीप फेक्स के बारे में चर्चा हुई थी और अब ai के बारे में ये नई चर्चा हो रही है। उनको केवल पंद्रह दिनों का समय दिया गया है कि इस एडवाइजरी को पालन करें, इसका पालन करना ही पड़ेगा मतलब। तो सवाल ये उठता है कि अचानक इतना बड़ा दबाव सरकार ai कंपनीज पर क्यों डाल रही है। आज से दो दिन पहले का ही मामला है जिसमें जो गूगल का जेमिनाई है, अगर उसमें प्रधानमंत्री मोदी से जुड़ी भी कोई भी सवाल पूछ रहे थे तो आंसर ये दिए जा रहे थे जो कि मतलब ऐसे आंसर दिए जा रहे थे जो जेमिनाई के द्वारा बहुत ही ज़्यादा अनुचित थे। वो ऐसी ऐसी बातें बता रहा था जो कि नरेंद्र मोदी जी का अपमान किया जा रहा था उन बातों के द्वारा। और कुछ ऐसी बातें भी थी जिसमें ये कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी एक तानाशाह है। अब ऐसी जो बातें हैं वो सारी के सारी इस मामले में शामिल थी। तो गूगल ने इस बात के लिए माफ़ी मांगी। तो जो आईटी मिनिस्टर हैं उन्होंने साफ-साफ ये कहा कि केवल माफ़ी मांगने से काम नहीं चलेगा। हम उम्मीद करते हैं कि गूगल अपने प्लेटफॉर्म को सुधारे और यहाँ पर जो गूगल ने खुद ही कह दिया था कि हमारा जो ai है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, उसमें जो भी आंसर्स आ रहे हैं वो तरफदार हैं और वो पूरी तरीके से स्वीकार करने योग्य नहीं है। अब आप खुद ही सोचिए कि जो खुद ही इस बात को स्वीकार करते हैं कि ये सही नहीं है, रिलायबल नहीं है, तो फिर आपने इस प्लेटफॉर्म को सार्वजनिक रूप से मतलब पब्लिकली लॉन्च क्यों किया है। तो मुझे लगता है कि भारत सरकार बिल्कुल सही कर रही है, जो भी वो कह रही है, जो भी वो करने के लिए कह रही है। मतलब जब तक किसी भी ai टूल का या फिर ai सॉफ्टवेयर का पूरी तरीके से टेस्ट नहीं हो जाता, जब तक ये सुनिश्चित नहीं हो जाता कि ये पूरी तरीके से विश्वसनीय है, तो उससे पहले वो भारत के अंदर लॉन्च नहीं हो जाना चाहिए। क्योंकि आखिर we are the largest connected nation in the world, इसमें 900 मिलियन से ज़्यादा यूजर्स इंटरनेट का यूज़ करते हैं और हम ये सभी जानते हैं कि सोशल मीडिया का जो इम्पैक्ट है वो कितना बड़ा है। इसलिए भारत की जो भी मांग है वो बिल्कुल सही है, बिल्कुल भी गलत नहीं है। बाकी आपकी क्या राय है इस मुद्दे को लेकर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching this video.